ग्वालियर में घर बनानी के लिए रुपए की जरूरत पर बहनोई से रुपए लेकर आरहे किसान को तेज रफतार ट्रक ने तक्कर मार दी घटना ग्वालियर बाइपास पर सिरोल इस्थित नैना गिरी चौराहे पर देर रात की है घटना का पता चलते ही पुलिस मौके पर पहुँची और घायल को उपचार के लिए हॉस्पिटर में भरती कराया है हॉस्पिटर में डॉक्टर ने उसे मृत घोसित कर दिया किसान की मौत के बाद पुलिस ने आरोपी वाहन चालक के खिराप मामला धर्ज कर मृतक का सब पीम हाउस भेज दिया है गौलियर के सिम्री गाओं गिजोरा निवासी उम्र 40 वर्सी अजैस सिंगराडा पुत्र विरेन सिंगराडा किसान है अभी वे अपना मकान बनवा रहे हैं कुछ पैसों की जरूरत होने पर वे दिन में मुरारिस थित्यागी नगर में रहने वाले बहनोई के पास रुपए लेने आये थे रुपए लेने के बाद वे बाइक से वापस जा रहे थे अभी वे नैना गिरी चौराहे के पास पहुँचे ही थे कि तभी तेज रफतार आ रहे ट्रक के चालक ने लापरवाही से चलाते हुए उसकी बाइक में टकर मार दी टकर लगते ही अजय सिंग हवा में उचला और सिर के बल सड़क पर जा गिरा हाथसे में वे गंभीर रूप से घायल हो गया हाथसे का पता चलते ही पुलिस मौके पर पहुची और घायल को प्चार के लिए भरती कर आया है जहां पर डॉक्टरों ने जांच के बाद उसे गोसित कर दिया किसान की मौत का पता चलते ही पुलिस ने आरोपी चालक की खिराप मामला दर्ज कर दिया है जिस समय एक्सिडेंट हुआ था उस समय अजय के पास धाई लाक रुपए थे जो वे अपने बहनोई से लेकर आ रहा था रुपियों से भरा बैक पुलिस को घटन पैस्थल पर मिला और उसमें रखे रुपए पुलिस कर्मियों ने मौत के परिजन को सौप दिये हैं बताया गया है कि मौत किसान के पास बेटी और एक बेटा है सभी बच्ची अभी छोटे हैं और उनकी देखभाल के जिम्मेदारी आजय पर थी उसके जाने के बाद अब झाल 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 झाल